Welcome to our channel yesyoucan. स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए सेशन में एक नई टॉपिक के साथ। अब NCERT pattern class 10th introduction of trigonometry यानी कि त्रिकोणमिति परिचय चैप्टर के अंदर जितने टाइप के क्वेश्चन बनने चाहिए थे हमने पिछले क्लास में डिस्कस किया और बहुत बेहतर से समझाने की कोशिश की है। अगर आप वो वीडियो देखे हैं तो आपको बेहतर समझ भी आ गया होगा, अगर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि जाकर के वीडियो देखिए, तब आके आप ये क्लास देखिएगा, आपको बहुत ही बेनिफिशियल होगा। ठीक है, चलिए तो आज के वीडियो हम लोग सीखेंगे, स्टार्ट करने वाले हैं Application Of Trigonometry यानी कि त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग। आखिर एप्लीकेशन क्या होता है? देखिए मैथमेटिक्स का रियल लाइफ में यूज करना यानी कि डेली की रोजमर्रा की समस्याओं को हल करने के लिए मैथमेटिक्स का या त्रिकोणमिति का कह लीजिए अनु प्रयोग करना ही कहलाएगा अनुप्रयोग। यानी कि त्रिकोणमिति की सहायता से जो है हम लोग इस, इस चैप्टर के अंदर क्या करेंगे, हम लोग इस चैप्टर के अंदर जो है इस त्रिकोणमिति के अनुप्रयोग द्वारा बड़े से बड़े बिल्डिंग का, बड़े से बड़े टावर का, बड़े से बड़े पहाड़ की मतलब चोटी तक का हाइट हम लोग ऐसे यूं मेजर कर सकते हैं। वो कैसे तो समझिएगा। देखिए मैंने रियल लाइफ रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं उनको त्रिकोणमिति की सहायता से सॉल्व करना ही कहलाता है Application Of Trigonometry. ठीक है, तो इस चैप्टर के अंदर हम लोग जो है कुल मिला के एक बड़े से बड़े टावर का हाइट पता कर सकते हैं, एक बड़े से बड़े बिल्डिंग का हाइट पता कर सकते हैं बिना उस पर चढ़े। आपको फीता लेके चढ़ना नहीं है उस पर, ठीक है। एक टावर की हाइट पता करना है तो उसे फीता लेकर चढ़ना नहीं पड़ेगा, ठीक है। ऐसे तो एक बड़े से बड़े पहाड़, पहाड़ी का मतलब हाइट मेजर कर सकते हैं। तो ऐसे ऐसे सब पढ़ा जाएगा इसके अंदर। तो क्वेश्चन वगैरह पे जाने से पहले और बड़े बड़े बातें सीखने से पहले बहुत बेसिक पे आते हैं। इस चैप्टर के अंदर दो तरह के एंगल की बात होगी। जब भी क्वेश्चन के अंदर जाइएगा तो कुल मिलाकर दो तरह के एंगल की बात होने लगेगा। इसको हाइट एंड डिस्टेंस करके भी कई लोग जानते हैं, इसको बोला जाता है हाइट एंड डिस्टेंस ट्रिगोनोमेट्री का ये जो चैप्टर है। तो इसके अंदर अगर जाएंगे तो दो तरह के एंगल मिलेगा, एक होता है उन्नयन कोण और एक होता है अवनमन कोण। उन्नयन कोण जिसको बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन, और एक होता है अवनमन कोण जिसे बोलते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, तो डिप्रेशन बोला जाता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन या डिप्रेशन जो भी है। तो पहले इन दो तरह के एंगल के बारे में बेहतर से समझा जाए, उसके बाद से आगे बढ़ जाएगा। यानी कि एक एंगल जानना आपको उन्नयन कोण क्या होता है और एक एंगल जानना है कि आपको अवनमन कोण क्या होता है। उन्नयन कोण जानना पड़ेगा कि उन्नयन कोण आखिर क्या चीज है, और एक जानना पड़ेगा कि अवनमन कोण क्या है। ठीक है, तो सीधे इसी नजर डालते हैं। आज के वीडियो में कल इसके बारे में डिस्कस करेंगे और क्वेश्चन जो है अगले क्लास से हम लोग लगाएंगे। ठीक है, तो बेहतर से पहले समझिए कि आखिर उन्नयन कोण क्या है और अवनमन कोण क्या है। सबसे पहले डिस्कस करेंगे उन्नयन कोण के बारे में। आइए देखिए, जुड़ जाते हैं। तो सबसे पहले डिस्कस किया जाए उन्नयन कोण के बारे में। ठीक है, उन्नयन कोण, अब कौन सा कोण, तो उन्नयन कोण। तो सबसे पहले डिस्कस किया जाए उन्नयन कोण के बारे में, जिसको बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। ठीक है, तो उन्नयन कोण के बारे में डिस्कस किया जाए, आखिर उन्नयन कोण क्या होता है। ठीक है, तो देखिए इस चैप्टर के अंदर जाइएगा वो तो कुल मिलाकर दो ही एंगल मिलेंगे आपको, एक उन्नयन कोण और एक अवनमन कोण। तो उसमें से हम सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं उन्नयन कोण के बारे में। उन्नयन कोण आखिर क्या चीज है, इसके बारे में सीखा जाए। देखिएगा क्या चीज है, तो सुनिए। तो देखिए क्या चीज है कि ये जमीन हो गया, ये आपका जमीन हो गया, ये आपका धरातल समतल जमीन, जमीन हो गया। तो ये जमीन हो गया और इस जमीन पे क्या है, कि ऐसे कोई ज़मीन हो गया, इस तरह से कोई प्लेन समतल ज़मीन हो गया। इस ज़मीन पे जो है एक यहाँ पे ऐसे ऐसे बना देते हैं, चलिए मकान बना देते हैं। तो ये ज़मीन है, इस ज़मीन पे ऐसे एक मकान है, ऐसे दीवार ही बना लेते चलिए। तो एक ज़मीन है, ज़मीन पे इतना ऊंचा ऐसे दीवार है। एक ये ज़मीन हुआ, देखिए ये तो ज़मीन हो गया, और इस ज़मीन पे ऐसे दीवार है ये। तो ज़मीन है और ज़मीन के ऊपर ऐसे दीवार है, ठीक है। तो ये ज़मीन हुआ, ज़मीन पे ऐसे ये दीवार है। ध्यान से समझिएगा जी, बहुत ही आसान है जी, ठीक है। उन्नयन कोण के बारे में बता रहे हैं, चलिए। तो ये ज़मीन है और ज़मीन पे ऐसे इस तरह से ये दीवार है, ठीक है। और इस दीवार पे कोई आदमी जो है, अरे सॉरी, कुछ भी कोई आदमी खड़ा है, चाहे कोई चिड़िया बैठा है, कुछ ऐसे है। इस दीवार के ऊपर कोई चिड़िया ऐसे बैठा है, तो इस दीवार के ऊपर कोई चिड़िया इस तरीके से बैठा है। चलिए, तो ये दीवार है, इस दीवार के ऊपर चिड़िया ऐसे बैठा है। सबसे पहले क्या चीज फिर से सुनिए, ये जमीन है, जमीन के ऊपर ये दीवार है और इस दीवार पर चढ़ के एक चिड़िया बैठा है, ठीक, चिड़िया बैठा है यहाँ पे। तो एक चीज समझिए, उन्नयन कोण के बारे में सीख रहे हैं, स्टार्ट करते हैं, थोड़ा आगे बात बढ़ाते हैं। तो ये जमीन हुआ, जमीन के ऊपर ही दीवार है, दीवार पे एक चिड़िया ऐसे बैठा हुआ है। एक आदमी क्या कर रहा है कि एक आदमी जो है इस चिड़िया को नीचे से देख रहा है। माने जमीन पे कहीं इधर आदमी जो है ऐसे खड़ा है और उस चिड़िया को देख रहा है, इस चिड़िया को देख रहा है। ये आदमी इस चिड़िया को देख रहा है, ठीक है बाबू। तो ये आदमी इस चिड़िया को देख रहा है, यानी कि देखिए, देखने वाले को प्रेक्षक बोलते हैं, जो देख रहा है उसको प्रेक्षक बोलते हैं। और ये जो है वस्तु हो जाएगा, ठीक है, जिसको देख रहा है उसको वस्तु बोलेंगे, ऑब्जेक्ट बोलेंगे। तो ये वस्तु हो गया। तो ये आदमी जमीन पे से जो है इस चिड़िया को देख रहा है, माने प्रेक्षक कहाँ है तो प्रेक्षक नीचे, इसको देखने वाले को ऑब्जर्वर यानी कि प्रेक्षक बोलेंगे। तो ये क्या है तो इसको बोलेंगे प्रेक्षक, ठीक है, यानी कि ऑब्जर्वर। तो ये आदमी देखने वाला आदमी नीचे है, ये प्रेक्षक है, ये प्रेक्षक है, ठीक है, यानी कि देखने वाला ऑब्जर्वर जो है नीचे है, ठीक है, इसको प्रेक्षक बोलेंगे। ये प्रेक्षक है, यानी कि देखने वाला आदमी जो है नीचे है। तो प्रेक्षक नीचे है, यानी कि देखने वाला जो पर्सन है उसको बोलते हैं प्रेक्षक। तो प्रेक्षक नीचे है, आदमी जो देखने वाला आदमी जो है नीचे है, और वस्तु कहाँ है, चिड़िया कहाँ है, ऊपर है। तो देखिए, देखने वाला जब नीचे हो और वस्तु कहाँ पे हो, कहीं हाइट पे हो, तो देखने वाला नीचे जमीन पे हो और वस्तु कहीं हाइट पे हो, तो इस कंडीशन में उन्नयन कोण का बात आता है। उन्नयन कोण कैसे बनेगा उसके बारे में बताते हैं आगे। देखिए होता क्या है कि प्रेक्षक जो ये प्रेक्षक, इसके प्रेक्षक जो है इसके आंख से निकलने वाली तथा जमीन के क्षैतिज, जमीन के समांतर कह लीजिए एक रेखा। देखिए एक क्षैतिज रेखा ले लिया जाता है तो प्रेक्षक के आंख से, ठीक है, प्रेक्षक के आंख से निकलने वाली एक क्षैतिज रेखा, ठीक है, माने प्रेक्षक के आंख से निकलने वाली एक क्षैतिज रेखा जो कि जमीन के समांतर होगी, यानी कि समतल के समांतर, जिसको बोलते हैं क्षैतिज रेखा, ठीक है। तो प्रेक्षक के आंख से निकलने वाली एक क्षैतिज रेखा, ठीक, ध्यान से सुनिए, प्रेक्षक के आंख से निकलने वाली एक क्षैतिज रेखा, हम्म, या आंख से होके खींची गई एक क्षैतिज रेखा। तो प्रेक्षक के आंख से होकर के खींची गई एक क्षैतिज रेखा जो कि जमीन के समांतर होगा, ठीक है। और तो ये हुआ क्षैतिज रेखा, ये क्या चीज है, तो ये हुआ, ये वाली जो रेखा खींचे हैं ये है क्षैतिज रेखा, यानी कि जमीन के जो समांतर रहेगा क्षैतिज रेखा, तो ये है क्षैतिज रेखा। तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा जो कि जमीन के समांतर रहेगा, और प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, प्रेक्षक के आंख से किसको, तो वस्तु को मिलाने वाली रेखा। देखिए दो बातें याद करना, एकदम दिमाग में सेट करिए, मात्र दो बात। प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, प्रेक्षक से, प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, यानी कि ऐसी रेखा जो जमीन के समांतर होगी, क्षैतिज रेखा कहलाएगा। तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा और प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, ये दो रेखा हुआ ना जी। देखिए दो ही रेखा पे फोकस करना, ध्यान से सुनिए। एक क्षैतिज रेखा, कौन सी रेखा, क्षैतिज रेखा। तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, यानी कि जो जमीन के समांतर खींचा जाएगा उसे क्षैतिज रेखा बोलेंगे। और एक जो है प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, जिसको बोलते हैं दृष्टि रेखा। दृष्टि रेखा बोलते हैं लाइन ऑफ साइट, इसको बोला जाता है दृष्टि रेखा यानी कि लाइन ऑफ साइट। तो ये होता है दृष्टि रेखा, तो होता है दृष्टि रेखा माने लाइन ऑफ साइट। तो दृष्टि रेखा कह लीजिए, चाहे इसे को लाइन ऑफ साइट भी कहते हैं। तो लाइन ऑफ साइट, तो लाइन ऑफ साइट, ठीक है। तो दृष्टि रेखा, देखिए दो रेखा याद कर लेना है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है, यानी कि प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा जो कि जमीन के समांतर होता है, और एक दृष्टि रेखा यानी कि प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा। दो बात याद करिए। तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, एक बात, और प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली एक रेखा यानी कि दृष्टि रेखा, इन दोनों रेखाओं के बीच जो कोण बनेगा बाबू, इसी को बोलेंगे उन्नयन कोण, तो यही चीज होता है उन्नयन कोण, ठीक है, एंगल ऑफ एलिवेशन, उन्नयन कोण। तो ये है उन्नयन कोण। यानी कि देखिए उन्नयन कोण में कंडीशन पहले क्या है कि प्रेक्षक जमीन पे रहेगा। उन्नयन कोण में कंडीशन पहला तो ये है कि प्रेक्षक जमीन पे रहेगा, जो देखने वाला आदमी है वो जमीन पे रहेगा और वस्तु कहाँ रहेगा, कहीं हाइट पे रहेगा, ठीक है। माने देखने वाला नीचे चल रहा होगा और जमीन कहीं ऐसे ऊपर होगा, ठीक है, सॉरी वस्तु कहीं ऊपर होगा। तो देखने वाला जमीन पे होगा और वस्तु कहाँ होगा, तो ऊपर होगा, कहीं हाइट पे होगा, ठीक है। चलिए, तो कंडीशन क्या, उन्नयन कोण कब बनेगा, जब प्रेक्षक नीचे जमीन पे होगा और वस्तु कहाँ होगा, तो ऊपर होगा। जैसे देखिए प्रेक्षक जमीन पे खड़ा है और चिड़िया कहाँ है, तो दीवार पे बैठा हुआ है। इस तरह से एक इतना ऊंचा दीवार है, इस दीवार पे चढ़ के बैठा है। तो देखिए प्रेक्षक के आंख से निकलने वाली क्षैतिज रेखा और प्रेक्षक की आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा माने दृष्टि रेखा, इन दोनों रेखाओं के बीच जो एंगल बनेगा वो इसको बोलते हैं उन्नयन कोण, एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है। तो दो रेखा याद करना है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन और एक लाइन ऑफ साइट, इन दोनों के बीच बनने वाले एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन, यानी कि उन्नयन कोण, ठीक है। उन्नयन कोण में कंडीशन याद रखना है कि आदमी जो है प्रेक्षक देखने वाला जो है नीचे रहेगा और जो है वस्तु कहीं ना कहीं हाइट पे ऊपर रहेगा। इसके बाद से चलते हैं अवनमन कोण पे। तो ये उन्नयन कोण की बात थी। अवनमन कोण में क्या होगा, ध्यान से सुनिए। अवनमन कोण में क्या चीज होगा, अब ये उन्नयन कोण की बात छोड़ के चलते हैं अवनमन कोण पे। तो अब चलते हैं किस पे, तो अवनमन कोण। कौन सा कोण, तो अवनमन कोण। तो अवनमन कोण, अब आ जाते हैं अवनमन कोण, एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। तो अवनमन कोण, अब अवनमन कोण के बारे में चलते हैं, थोड़ा सा सुनिए। इस बार क्या होगा कि ये तो जमीन हो गया, जमीन पे ये दीवार है, ऐसे सेम कंडीशन लेते हैं पीछे वाला ही, जमीन के ऊपर ऐसे एक दीवार है, चलिए दीवार हो गया, जमीन है, जमीन के ऊपर ऐसे दीवार है, कैसे इस दीवार पे इस बार प्रेक्षक जो है, प्रेक्षक यानी कि देखने वाला ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर इस बार जो है कहीं हाइट पे रहेगा, यानी कि ऑब्जर्वर इस बार दीवार पे रहेगा। पिछले बार में जो चिड़िया है वो हाइट पे होता था, पिछले बार में चिड़िया हाइट पे होता था, लेकिन इस बार क्या है ऑब्जर्वर जो है यानी कि प्रेक्षक जो है यही जमीन से ऊंचाई पे है। तो ऑब्जर्वर जमीन से ऊंचाई पे है यानी कि कुछ हाइट पे खड़ा है। ऑब्जर्वर जो है इस दीवार पे चढ़ा हुआ है, कुछ हाइट पे दीवार है और इस दीवार पे चढ़ा हुआ है। तो ऑब्जर्वर इस बार यानी कि प्रेक्षक जो है, देखिए कंडीशन क्या है, उन्नयन में कंडीशन बताया गया था कि प्रेक्षक नीचे रहेगा और वस्तु कहीं हाइट पे रहेगा, लेकिन अवनमन में कंडीशन ये है कि ऑब्जर्वर इस बार कहीं ना कहीं हाइट पे होगा और जो वस्तु होगा वो जमीन पे होगा। तो देखिए ये हो गया प्रेक्षक, ठीक है, ये प्रेक्षक है, तो ये आपका प्रेक्षक हो गया, ठीक है, प्रेक्षक यानी कि ऑब्जर्वर जो कि हाइट पे है ऐसे कहीं ना कहीं, और वस्तु जो है वो जमीन पे है। जैसे मान लीजिए सड़क है, इस सड़क पे कोई ऐसे कार जा रहा है, आ रहा है, कुछ भी है, ऐसे बना देते हैं, ऐसे कोई वैन बना देते हैं। तो इस तरीके से करके ऐसे कोई गाड़ी ऐसे जा रही है ज़मीन पे। तो देखिए प्रेक्षक इस बार ऊपर कहीं ज़मीन पे खड़ा है, कहीं छत पे है, कहीं दीवार पे है, समझिए ऊंचाई पे खड़ा है, और ज़मीन पे ऐसे कोई कार जा रहा है, कोई वैन जा रहा है, कोई गाड़ी जा रही है। तो प्रेक्षक ऊंचाई पर से, ऐसे ऊंचाई पर से ये नीचे जो वस्तु है उसको देख रहा है। तो इस बार कंडीशन बनेगा अवनमन कोण का कंडीशन। तो देखिए उन्नयन में प्रेक्षक नीचे होता है, वस्तु ऊपर होता है, लेकिन अवनमन में प्रेक्षक ऊंचाई पर रहता है और वस्तु जो है नीचे रहता है। कंडीशन वही रहेगा, देखिए ध्यान से। तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, वो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, तो ये हुआ क्षैतिज रेखा। प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा, क्षैतिज रेखा माने वो रेखा जो जमीन के क्या होता है, समांतर होता है। तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक कौन सी रेखा, तो क्षैतिज रेखा, हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है। तो ये क्षैतिज रेखा, तो प्रेक्षक के आंख से खींची गई एक क्षैतिज रेखा और प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, तो प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा, ठीक है। तो प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा और एक क्षैतिज रेखा, इसको बोलते हैं दृष्टि रेखा। प्रेक्षक के आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा को बोलते हैं दृष्टि रेखा। तो दो बातें हैं, दृष्टि रेखा और एक कौन सा, तो क्षैतिज रेखा। तो क्षैतिज रेखा और दृष्टि रेखा के बीच जो एंगल बनेगा इसको बोलेंगे अवनमन कोण, अवनमन कोण, ठीक है। तो अवनमन कोण होता है ये चीज। तो देखिए डिफिनेशन तो एक ही जैसा है कि क्षैतिज रेखा और दृष्टि रेखा, तो क्षैतिज रेखा और दृष्टि रेखा के बीच के एंगल को बोलते हैं उन्नयन कोण, और क्षैतिज रेखा और दृष्टि रेखा के बीच के कोण को बोलते हैं अवनमन कोण। डेफिनेशन तो एक ही जैसा है, कंडीशन बस ये है कि उन्नयन में जो है प्रेक्षक जमीन पे होगा, नीचे होगा और वस्तु ऊंचाई पे होगा। लेकिन अवनमन में क्या है कि अवनमन में जो है वस्तु जमीन पे होगा और प्रेक्षक कहीं हाइट पे होगा। तो उन्नयन और अवनमन में बस इतने से का फर्क है, कंडीशन का फर्क है कि प्रेक्षक हाइट पे है कि जमीन में है। तो अगर प्रेक्षक जमीन पे होगा और वस्तु ऊंचाई पे होगा तो उन्नयन है, उन्नयन कोण का कंडीशन है वो, उस समय उन्नयन कोण बनता है। और जब प्रेक्षक ऊंचाई पे है और वस्तु नीचे है तो इस समय बनता है अवनमन कोण। तो ये कंडीशन है अवनमन होने का, ठीक है। तो इस तरह से हो गया कि एक उन्नयन कोण और एक हो गया अवनमन कोण। हर एक क्वेश्चन में जब आप चैप्टर में जाएंगे क्वेश्चन लगाना शुरू करेंगे, यानी कि बड़े बड़े टावर का हाइट पता करना होगा, बड़े बड़े मकान का हाइट पता करना होगा, बड़े बड़े पहाड़ की चोटी तक का हाइट पता करना होगा, ठीक है। चाहे किसी छत के ऊपर बहुत बड़ा सा फ्लैग लगा है, उस फ्लैग का हाइट पता करना है, ऐसा कुछ इस तरीके का। चाहे कोई बलून उड़ता जा रहा है, उड़ता जा रहा है तो कितने हाइट पे उड़ रहा है, ये हाइट पता करना है। ऐसे ऐसे तरह के क्वेश्चन, एकदम इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ठीक है, चौंका देने वाला क्वेश्चन सब होता है, ठीक है। तो बहुत बेहतर से पढ़ा जाएगा और बेहद इंटरेस्टिंग है जी, एकदम बेहद कहिए कि इंजीनियरिंग इसमें ठूस ठूस के भरा है। तो क्वेश्चन अगले सेशन में हम लोग लगाएंगे, अगले वीडियो में जब हम आएंगे तो क्वेश्चन ट्राई किया जाएगा। अभी बस हम बेसिक सी बातें बताने की कोशिश किए हैं कि उन्नयन कोण क्या है और अवनमन कोण क्या है। तो उन्नयन में कंडीशन याद रखिए, उन्नयन में दिमाग में सेट करिए कि प्रेक्षक जो है जमीन पर रहेगा और वस्तु ऊपर रहेगा। लेकिन अवनमन में क्या है जो अभी बताए हैं, प्रेक्षक ऊपर और वस्तु नीचे। तो दो बातें याद रखना है, उन्नयन में प्रेक्षक नीचे वस्तु ऊपर, अवनमन में प्रेक्षक ऊपर वस्तु नीचे। और दो लाइन के बीच के एंगल को बोलते हैं उन्नयन कोण चाहे अवनमन कोण। डेफिनेशन देखिए जैसा है, कंडीशन का फर्क है। क्षैतिज रेखा यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन, और ये क्या चीज़ है तो दृष्टि रेखा। क्षैतिज रेखा किसको बोलते हैं तो आंख से खींची गई जमीन के समांतर रेखा को बोलते हैं क्षैतिज रेखा। और आंख से यानी कि प्रेक्षक की आंख से वस्तु को मिलाने वाली रेखा को बोलते हैं दृष्टि रेखा। इन दो रेखाओं के बीच बनने वाले एंगल को बोलते हैं अवनमन कोण चाहे उन्नयन कोण। कंडीशन का फर्क है, अगर प्रेक्षक नीचे है तो उन्नयन कोण, प्रेक्षक ऊपर है तो अवनमन कोण, ठीक है। तो इस तरीके से। और तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, अगले वीडियो में आएंगे तो फिर बहुत अच्छे अच्छे से क्वेश्चन किया जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर एंड।